नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Jardhari classes में। दोस्तों Uttarakhand history का आज ये आठवां लेक्चर है और हम यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं Panwar vansh के बारे में। Panwar vansh का ये सेकंड पार्ट है। जो Panwar vansh का फर्स्ट पार्ट था, यानी जो पिछली वीडियो थी उसमें हमने कनकपाल से लेकर श्याम शाह तक आपको कंप्लीट करा दिया था, वहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और आज हम यहाँ पे शुरू करेंगे महिपत शाह से। और दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट पीडीएफ की मांग कर रहे थे, तो आपको बता दें आपके लिए यहाँ पे हिस्ट्री की ई बुक लाई गई है, जिसमें आपको डिटेल्स में जो भी यहाँ पे पढ़ाया जा रहा है, जो अब तक टॉपिक कंप्लीट हो चुके हैं वो सारे नोट्स उसमें उपलब्ध हैं। और आगे भी यानी उत्तराखंड के प्राग ऐतिहासिक काल से लेकर उत्तराखंड पृथक राज्य आंदोलन तक कंप्लीट नोट्स दोस्तों इस ई बुक में दिए गए हैं Uttarakhand history के डिटेल्स में, जैसे आपको यहाँ पे डिटेल्स में पढ़ाया जाता है। विद एमसीक्यू भी इस ई बुक में प्रत्येक टॉपिक के बाद रखे गए हैं ताकि आपको प्रैक्टिस आप कर सकें और आप खुद को वहाँ पे आंक सकें। तो अगर आपको ये ई बुक चाहिए Uttarakhand history की तो लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, या आप सर्च कर सकते हैं Jardhari classes dot in. तो चलिए दोस्तों आज का लेक्चर शुरू करते हैं। शुरुआत करते हैं महिपत शाह से। महिपत शाह जो कि Panwar vansh का छियालीसवां शासक था और इसका शासनकाल माना जाता है सोलह सौ इकतीस से लेकर सोलह सौ पैंतीस तक। अब देखिए किसका समकालीन था मुगल वंश में, इस समय कौन राजा था, तो वो था शाहजहां, मुगल वंश का शासक था, तो शाहजहां का ये समकालीन था। महिपत शाह को उपाधि दी गई है गर्वभंजन की। गर्वभंजन और गर्वभंजक ये दोनों अलग अलग हैं। गर्वभंजन कहा गया है महिपत शाह को, जबकि गर्वभंजक की उपाधि किसको दी गई है? गर्वभंजक ये उपाधि दी गई है माधो सिंह भंडारी को। महिपत शाह का ये सेनापति था माधो सिंह भंडारी, तो माधो सिंह भंडारी को कहा जाता है गर्वभंजक। जबकि गर्वभंजन किसको कहा जाता है, तो वो कहा जाता है दोस्तों महिपत शाह को। महिपत शाह ने 1625 ईस्वी में महिपत शाह ने क्या किया था, श्रीनगर गढ़वाल में केशोराय मठ मंदिर का निर्माण कराया था। ये मैंने आपको कल की वीडियो में भी बताया था कि श्रीनगर में जो केशोराय मठ स्थित है उसका निर्माण किसने कराया, महिपत शाह ने कराया। लेकिन अगर एग्जाम में इस प्रकार से क्वेश्चन बनता है कि केशोराय मठ जो मंदिर है श्रीनगर में स्थित है, वो मंदिर किसके शासनकाल में उसका निर्माण किया गया, तब वो किसके शासनकाल में होगा दोस्तों, श्याम शाह के शासनकाल में। क्योंकि श्याम शाह का जो शासनकाल है सोलह सौ ग्यारह से लेकर सोलह सौ इकतीस तक, और केशोराय मठ का जो निर्माण किया गया है वो सोलह सौ पच्चीस में किया गया है। लेकिन निर्माण भले ही महिपत शाह ने कराया, लेकिन उस समय शासक कौन था, उस समय था श्याम शाह शासक, और श्याम शाह का चाचा है महिपत शाह। श्याम शाह की मृत्यु के बाद शासक कौन बनता है, महिपत शाह। तो महिपत शाह ने भले ही केशोराय मठ मंदिर का निर्माण कराया था सोलह सौ पच्चीस में, लेकिन उस समय शासनकाल किसका था, किसका कौन राजा था उस समय, वो था महाराजा श्याम शाह। तो इसमें आपको कंफ्यूजन होना है।
महिपत शाह के तीन प्रमुख सेनापति थे। कौन कौन थे? माधो सिंह भंडारी, लोधी रिखोला और बनवाड़ी दास। अब एक एक कर इनके बारे में जानते हैं। देखो, जो माधो सिंह भंडारी है इनका एक रजत अभिलेख मिलता है रघुनाथ मंदिर में। रघुनाथ मंदिर कहाँ है? तो यह है आपका देवप्रयाग में। रघुनाथ मंदिर देवप्रयाग में स्थित है और इस रघुनाथ मंदिर में माधो सिंह भंडारी का एक रजत अभिलेख मिलता है, जहां पर माधो सिंह भंडारी के द्वितीय पुत्र गजय सिंह का नाम उल्लेखित है। गजय सिंह और गजय सिंह की पत्नी थी मथुरा बोरानी, यानी माधो सिंह भंडारी की पुत्रवधु मथुरा बोरानी। और माधो सिंह भंडारी के पौत्र अमर सिंह, अमर सिंह, इन तीनों का नाम मिलता है इस रघुनाथ मंदिर जो ये रजत अभिलेख मिला है माधो सिंह भंडारी का। तो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि रघुनाथ मंदिर में जो माधो सिंह भंडारी का अभिलेख मिला है वहां पे उसके पुत्र का नाम क्या उल्लेखित है? गजय सिंह। पुत्रवधु का नाम है मथुरा बोराड़ी और पौत्र का नाम है अमर सिंह। साथ ही साथ आप सभी जानते हैं मलेथा में जो मलेथा गोल का निर्माण कराया वो किसने कराया? माधो सिंह भंडारी ने ही कराया है। और माधो सिंह भंडारी को क्या कहा जाता है? तो गर्वभंजक कहा जाता है माधो सिंह भंडारी को। जबकि गर्वभंजन किसको कहा जाता है? महिपत शाह को कहा जाता है, जो राजा था। और गर्वभंजन जो महिपत शाह था उसका सेनापति कौन था? माधो सिंह भंडारी, जिसको गर्वभंजक कहा जाता है। तो गर्वभंजन और गर्वभंजक में आपको कभी भी कंफ्यूज नहीं करना है। मलेथा की जो कूल है या गुल आप कह सकते हैं, उसका निर्माण किसने कराया है? तो माधो सिंह भंडारी ने कराया है। इनके बारे में इतिहास में आप पढ़ते होंगे माधो सिंह भंडारी की किस प्रकार से उन्होंने वहां पे गोल का निर्माण कराया था। और जो इनका रजत अभिलेख मिला तो कौन से मंदिर में मिला? रघुनाथ मंदिर, जो कि देवप्रयाग में स्थित है। माधो सिंह भंडारी ये एक वीर सेनापति थे और इनके बारे में ये इतने वीर थे कि इनके संबंध में एक छंद भी प्रसिद्ध है। एक सिंह रेंदा बण, एक सिंह रेंदा गाड़ और एक सिंह माधो सिंह और सिंह काहे का। तो मतलब इनको भी शेर की उपाधि दी गई है, सिंह की उपाधि दी गई है माधो सिंह भंडारी को। ये एक वीर सेनापति थे, इसलिए इनके बारे में ये छंद यहाँ पे प्रचलित देखने को मिलता है। माधो सिंह भंडारी के बारे में एक और उल्लेख भी है। 1640 में क्या हुआ था, जो रानी कर्णावती है, अब देखो रानी कर्णावती कौन है इनके बारे में अभी आगे आपको बताया जाएगा, लेकिन अभी आपको ये ध्यान रखना है कि महिपत शाह की पत्नी है रानी कर्णावती, जिनको नाकटी ना, रानी के नाम से भी जाना जाता है। तो 1640 का एक ताम्रपत्र प्राप्त होता है रानी कर्णावती का। रानी कर्णावती जी ने क्या किया था, चमोली जिले के हाट ग्राम में, चमोली जिले के हाट ग्राम में इन्होंने माधो सिंह भंडारी को साक्षी बनाकर हटवाल नामक ब्राह्मण को, हटवाल नामक ब्राह्मण को भूमि दान की थी। तो 1640 का ये ताम्रपत्र मिलता है। और ये भी माना जाता है कि जब महिपत शाह का तिब्बत अभियान चल रहा था, तिब्बत पे आक्रमण किया था महिपत शाह ने, तो बुशहर नामक युद्ध पर माधो सिंह भंडारी 1640 में इनकी मृत्यु हो जाती है। तो जो तिब्बत आक्रमण था उसमें इनकी मृत्यु हो जाती है। अब देखो जो दूसरे सेनापति है लोधी रिखोला, लोधी रिखोला इनके बारे में जान लेते हैं। तो गढ़ इनके समय महिपत शाह के समय क्या हुआ था कि दापा पर इन्होंने आक्रमण किया था। गढ़वाल के उत्तरी क्षेत्र में था दापागढ़ और वहाँ पे महिपत शाह ने आक्रमण किया था। तो उसमें बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी लोधी रिखोला ने। उसके बाद लोधी रिखोला ने क्या किया था, इसकी बहादुरी के कारण महिपत शाह ने इसको दक्षिणी सीमा का भार सौंपा था। और उसके बाद महिपत शाह ने लोधी रिखोला के नेतृत्व में ही सिरमौर हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में है सिरमौर, वहाँ पर अधिकार किया था। महिपत शाह ने सिरमौर पर अधिकार किया था, किसके नेतृत्व में? तो लोधी रिखोला के नेतृत्व में। और तीसरा सेनापति था बनवाड़ी दास, जिसके नेतृत्व में महिपत शाह ने कुमाऊं अभियान किया था। अब देखो जब कुमाऊं अभियान चल रहा था महिपत शाह का, तो उस समय कुमाऊं का शासक कौन था, यानी महिपत शाह का जो समकालीन था वो था तिरुमल चंद। तिरुमल चंद के बारे में मैंने आपको चंद वंश में बता रखा है कि जो तिरुमल चंद जब शासक बना उस समय उसके गृह कलेश के कारण इसने कहाँ शरण ली, महिपत शाह के राज दरबार में शरण ली थी। और महिपत शाह की मदद से ही तिरुमल चंद चंद वंश का शासक बनता है। लेकिन जैसे ही तिरुमल चंद सिंहासन पर आसीन होता है, सिंहासन पर बैठ जाता है, उसके कुछ समय बाद तिरुमल चंद महिपत शाह से युद्ध आरंभ कर देता है। और महिपत शाह और तिरुमल चंद के बीच कौन सा युद्ध होता है? काकुआ मोर। ये इंपॉर्टेंट युद्ध है दोस्तों, ये आपको नोट करना है। काकुआ मोर युद्ध किस किस के बीच में होता है? महिपत शाह और तिरुमल चंद के बीच। और मोलाराम के अनुसार इस काकुआ मोर युद्ध में महिपत शाह और इनके सेनापति बनवाड़ी दास मारे जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको नोट करना है। महिपत शाह और उसका सेनापति बनवाड़ी दास किस युद्ध में मारे गए? काकुआ मोर युद्ध में, जो कि गढ़वाल सेना और कुमाऊं सेना के बीच हुआ था। कुमाऊं शासक कौन था इस समय? तो तिरुमल चंद था। साथ ही साथ मोलाराम ने महिपत शाह को क्या कहा है, कौन सी उपाधि दी है? महाप्रचंड भुजदंड। ये मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, महाप्रचंड भुजदंड। ये किसने कहा है महिपत शाह को? तो ये कहा है मोलाराम ने। और साथ साथ मोलाराम ने यह भी कहा है कि काकुआ मोर युद्ध में महिपत शाह और उनके सेनापति बनवाड़ी दास मारे जाते हैं, जो कि उनका कुमाऊं अभियान चल रहा था। तो ये हो गया महिपत शाह के बारे में जो महत्वपूर्ण तथ्य थे। साथ ही साथ ये भी आपको नोट करना, महिपत शाह ऐसा शासक था जो अपने जितने भी जितने भी समय तक इसने शासन किया, अधिकांश समय तक ये युद्ध में ही व्यस्त रहा। दापा अभियान किया इसने, सिरमौर हिमाचल प्रदेश जीता, उसके बाद दक्षिण अभियान और साथ ही साथ कुमाऊं अभियान, जिसमें अंत में इसकी मृत्यु हो जाती है। तो अपने जीवन भर जो भी मतलब जब तक भी इसने शासन किया तब तक ये लगातार युद्ध में ही व्यस्त रहा था और अंत में इसकी युद्ध में ही मृत्यु हो जाती है। अब दोस्तों महिपत शाह की जो पत्नी थी रानी कर्णावती, इनके बारे में एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हाल ही में किसी एक एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि करणपुर नामक शहर किसने बसाया था, तो वो बसाया था रानी कर्णावती ने। करणपुर जो कि देहरादून में स्थित है, करणपुर के बारे में आप सभी जानते होंगे देहरादून में। और करणपुर किसने बसाया, तो रानी कर्णावती ने देहरादून में करणपुर नामक शहर बसाया था। रानी कर्णावती किसकी पत्नी थी, तो महिपत शाह की पत्नी थी। अब महिपत शाह का तो निधन हो चुका है और अब जो राज्य का भार आ चुका है वो किसके पास आ चुका है, रानी कर्णावती के पास। अब क्या होता है कि जब मुगल शासक कौन था इस समय मैंने आपको पहले ही बता दिया है, इसका समकालीन मुगल शासक कौन था महिपत शाह का, तो वो था शाहजहां। शाहजहां देखता है कि महिपत शाह तो यहाँ पे इसकी इसको मृत्यु प्राप्त हो गई है, महिपत शाह मारा गया है युद्ध में, अब गढ़वाल में कोई ऐसा राजा बचा नहीं है तो इसलिए मैं गढ़वाल पर आक्रमण कर देता हूँ। तो मुगल बादशाह शाहजहां का जो सेनापति था नवाजत खां, नोट करना आपको नवाजत खां, ये 1635 में क्या करता है, देखो तिथि अलग अलग इतिहासकारों ने अलग अलग दे रखी है, तो अधिकांशतः 1635 ही कहा गया है। तो 1635 में नवाजत खां जो कि शाहजहां का सेनापति था, ये दून घाटी पर हमला कर देता है। अब रानी कर्णावती देखती है तो राना रानी कर्णावती जाती है और मुगल सैनिकों को बंदी बना देती है और उसके बाद इन सभी मुगल सैनिकों के नाक काटे जाते हैं और मुगल सैनिकों के नाक काटे जाने के कारण इनका नाम क्या पड़ा दोस्तों, नाक कटी रानी, यानी जो नाक काट देती है। तो नाक कटी रानी के नाम से किस रानी को जाना जाता है, रानी कर्णावती को जाना जाता है। साथ ही साथ इन्हें गढ़वाल की दुर्गावती और गढ़वाल की ताराबाई भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट दोस्तों, गढ़वाल की दुर्गावती और गढ़वाल की ताराबाई, साथ ही साथ नाक कटी रानी के नाम से भी रानी कर्णावती को ही जाना जाता है। और ये पंवार शासक महिपत शाह की पत्नी थी। नाकटी रानी हो गया। और देहरादून में कर्णपुर नामक शहर किसने बसाया था, वो भी रानी कर्णावती ने बसाया था। ये हाल ही में एग्जाम में पूछा गया है, वर्ष 2021 में किसी एग्जाम में ये क्वेश्चन पहले ही बन चुका है। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट सारे आपको महिपत शाह के बारे में बता दिए गए हैं। उसके बाद महिपत शाह के बाद जो शासक बनता है, जो राजा बनता है पंवार वंश का, वो था पृथ्वीपति शाह। पृथ्वीपति शाह का शासनकाल माना जाता है 1635 से लेकर 1664 तक। 1640 में इसने कार्यभार संभाला, क्योंकि 1635 में जब महिपत शाह का निधन हो जाता है तो उस समय ये कार्यकारी, मतलब देखो राजगद्दी तो क्योंकि ये सिर्फ सात वर्ष का था उस समय, ठीक है, सात वर्ष की उम्र में ये राजगद्दी पर बैठ जाता है 1635 में।
लेकिन अब सात वर्ष का बच्चा कार्यभार तो संभाल नहीं सकता है, तो इसकी संरक्षिका कौन थी, इसको किसका संरक्षण प्राप्त था? रानी कर्णावती का। तो पृथ्वी शाह को रानी कर्णावती का संरक्षण प्राप्त था। ये यहाँ पे आपको ये फैक्ट आपको ज्ञात होना चाहिए। अब देखो जब ये शासक बनता है, मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि जब महिपत शाह की मृत्यु हो जाती है तो शाहजहां अपने सैनिक को भेजता है, वो नवाजत खान को वो दून घाटी पर आक्रमण करता है। लेकिन पृथ्वीपति शाह की जो संरक्षिका है रानी कर्णावती, वो मुगल सैनिकों को पकड़कर उनके नाक काट देती है। तो कुल मिला के वो युद्ध शाहजहां ने किसके शासनकाल में दून घाटी पर आक्रमण करवाया था? पृथ्वीपति शाह के शासनकाल में ही। अब देखो यहाँ पे आपको थोड़ा मुगल वंश के बारे में भी समझना होगा। यहाँ से जो इसका शासनकाल है 1635 से लेकर सोलह तक, इस समय मुगल वंश में क्या हो रहा है? शाहजहां इस समय क्या था, शासक था। शाहजहां का पुत्र कौन था? औरंगजेब और दारा शिकोह। तो बड़ा दारा शिकोह था, बनना दारा शिकोह का था, दारा शिकोह को राजा बनना था, यानी शाहजहां किसको चाहता था राजा बनाना? दारा शिकोह को। लेकिन औरंगजेब विद्रोह कर देता है। वो क्या कर देता है, शाहजहां को भी जेल में डाल देता है, दारा शिकोह को की वो हत्या कर देता है। अब जो दारा शिकोह का पुत्र था सुलेमान शिकोह, ये डरकर औरंगजेब के डर से ये कहाँ भाग जाता है? गढ़वाल भाग जाता है। और गढ़वाल की जो राजधानी थी श्रीनगर, वहाँ पे सुलेमान शिकोह को संरक्षण कौन देता है दोस्तों? तो वो देता है पृथ्वीपति शाह। ये एग्जाम में क्वेश्चन बन चुका है कि पृथ्वीपति शाह ने किस मुगल शहजादा को श्रीनगर में संरक्षण दिया था, तो वो था सुलेमान शिकोह। ये एग्जाम में इस प्रकार से भी क्वेश्चन बन सकता है कि सुलेमान शिकोह को किस पंवार राजा ने संरक्षण दिया था। ऑप्शन में दे सकता है महिपत शाह, श्याम शाह, पृथ्वीपति शाह, फतेहपति शाह। तो ये हो जाएगा आपका पृथ्वीपति शाह, जिसने मुगल शहजादा सुलेमान शिकोह को श्रीनगर में संरक्षण दिया था। सुलेमान शिकोह किसका पुत्र था? दारा शिकोह का पुत्र था और औरंगजेब की डर से ये इधर भाग जाता है। और जो ये सुलेमान शिकोह है ये गढ़वाल लगभग सोलह सौ अट्ठावन के आसपास आया था, क्योंकि इसी समय औरंगजेब ने दारा शिकोह की हत्या की थी और शाहजहां का वो जेल में डाल देता है। अब देखो यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब क्या होता है कि पृथ्वीपति शाह का पुत्र था मेदिनी शाह। अब मेदिनी शाह ने देखा कि मेरे पिता ने औरंगजेब के दुश्मन, यानी औरंगजेब का ही दुश्मनी हो गया था सुलेमान शिकोह, इसको उसने संरक्षण दे दिया, अब औरंगजेब हमसे भी दुश्मनी मोल लेगा। तो इसलिए पृथ्वीपति शाह के पुत्र मेदिनी शाह ने क्या किया, 1660 के आसपास अपने पिता के ही खिलाफ षड्यंत्र रच दिया और खुद राजगद्दी पर बैठ गया और सुलेमान शिकोह को किसको सौंप दिया, औरंगजेब को सौंप दिया। अब ये बात बहुत बुरी लग गई किसको, पृथ्वीपति शाह को, क्योंकि उस समय जो राजपूत राजा हुआ करते थे, पूरे भारत की मैं बात कर रहा हूँ, वो शरणागत को, क्योंकि शरणागत उनके लिए, शरणागत को उसके दुश्मन पर सौंपना, वो उसको क्या मानते थे, अपना अपमान समझते, शरणागत को शरण देते थे। तो इसलिए पृथ्वीपति शाह को ये बात सही नहीं लगी और पृथ्वीपति शाह ने अपने पुत्र मेदिनी शाह को अपने राज्य से निकाल दिया।
ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो पृथ्वीपति शाह क्या करता है, मेदिनी शाह को अपने राज्य से निकाल देता है। मेदिनी शाह फिर किसकी शरण में जाता है, औरंगजेब की शरण में चले जाता है, यानी दिल्ली में चले जाता है। और ये भी माना जाता है कि मेदिनी शाह की मृत्यु वहीं दिल्ली में हुई, औरंगजेब के दरबार में। अब आगे बढ़ते हैं। मेदिनी शाह की जो मृत्यु हुई वो लगभग सोलह सौ सिक्सटी नाइन के आसपास हुई, ऐसा माना जाता है। और कहाँ हुई, औरंगजेब के ही दरबार में। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। लेकिन मेदिनी शाह का पुत्र हो चुका था फतेहपति शाह, इसके बारे में अभी हम आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ तक हो गया। अब देखो, पृथ्वीपति शाह ने दिल्ली से आए चित्रकार श्यामदास और हरिदास को आश्रय दिया। ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बन सकता है, इस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में कि दिल्ली से आए चित्रकार श्यामदास और हरिदास को किसने आश्रय दिया या किसका आश्रय प्राप्त था, तो पृथ्वीपति शाह का इनको आश्रय प्राप्त था। साथ ही साथ पृथ्वीपति शाह ने दून घाटी में पृथ्वीपुर नगर बसाया अपने नाम से। पृथ्वीपुर नगर किसने बसाया, पृथ्वीपति शाह ने। अब देखो, पृथ्वीपति शाह ने अपने पुत्र मेदिनी शाह को तो राज्य से बेदखल कर दिया। अब राजा कौन बनेगा, तो मेदिनी शाह का पुत्र था फतेहपति शाह, यानी पृथ्वीपति शाह किसको शासक बनाता है, अपने पौत्र फतेहपति शाह को राजा बनाता है। कब बनाता है, सोलह सौ चौंसठ के आसपास फतेहपति शाह बन जाता है शासक। अब उस समय ये बालक था, तो इसलिए इस समय इसको किसका संरक्षण प्राप्त होता है, पृथ्वीपति शाह का संरक्षण इसको प्राप्त होता है। लेकिन सोलह सौ अड़सठ में पृथ्वीपति शाह की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम किसके बारे में जानेंगे, फतेहपति शाह के बारे में। तो पृथ्वीपति शाह के बारे में जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है वो आपको सारे मैंने बता दिए हैं, और जो भी मैं आपको लगातार आपको यहाँ पे बता रहा हूँ जो भी एग्जाम के व्यू पॉइंट से इंपॉर्टेंट है। और साथ साथ आपको बता दूँ डिटेल्स इसके बारे में जो भी मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ डिटेल्स आपको पीडीएफ में दिया गया है, लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। जो Uttarakhand history की ई बुक है उसमें आपको कंप्लीट Uttarakhand history दी गई है दोस्तों विद एमसीक्यू के साथ। अगर आपको ई बुक पसंद आती है तो कमेंट बॉक्स में उस ई बुक के बारे में अपना रिव्यू भी जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में। अब आगे बढ़ते हैं, फतेहपति शाह के बारे में जानते हैं। फतेहपति शाह जो कि Panwar vansh का उनचासवां शासक था और इसका शासनकाल माना जाता है सोलह सौ चौंसठ से लेकर सत्रह सौ दस तक। फतेहपति शाह मात्र बारह वर्ष की उम्र में राजगद्दी पर बैठ जाते हैं और कब बैठते हैं, सोलह सौ चौंसठ में। लेकिन सोलह सौ चौंसठ से लेकर सोलह सौ अड़सठ तक इसके संरक्षक के रूप में कार्यभार कौन संभालता है, इसका दादा पृथ्वीपति शाह। लेकिन पृथ्वीपति शाह की मृत्यु हो जाती है दोस्तों सोलह सौ अड़सठ में। उसके बाद फतेहपति शाह की संरक्षिका के रूप में कार्यभार कौन संभालती है, राजमाता कटोची देवी। तो फतेहपति शाह की संरक्षिका कौन थी, राजमाता कटोची देवी। और अगर हम मुगल वंश की बात करें तो फतेहपति शाह का समकालीन कौन सा मुगल बादशाह था, तो वो था औरंगजेब। और फतेहपति शाह को कहा जाता है दोस्तों गढ़वाल का शिवाजी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गढ़वाल का शिवाजी किस पंवार शासक को कहा जाता है, पंवार वंश के शासक को कहा जाता है, फतेहपति शाह को कहा जाता है गढ़वाल का शिवाजी। और फतेहपति शाह के शासनकाल को गढ़वाल का स्वर्ण युग के नाम से भी जाना जाता है।
क्योंकि इसके शासनकाल में इसके राज्य की सीमाओं में अधिक विस्तार हुआ था, काफ़ी इसने अपनी सीमा में विस्तार किया था। तो गढ़वाल का शिवाजी और गढ़वाल का स्वर्ण युग, गढ़वाल का शिवाजी किसे कहा जाता है? फतेहपति शाह को। गढ़वाल का स्वर्ण युग किसके शासनकाल को कहा जाता है? फतेहपति शाह के शासनकाल को। फतेहपति शाह के राज दरबार में प्रमुख कवि हुए थे और उन्होंने कुछ प्रमुख रचनाएं की थी। साथ ही साथ नौ रत्न, नौ रत्न भी थे फतेहपति शाह के। तो एग्जाम में इस प्रकार से बनता है कि अकबर की भांति किस गढ़वाल शासक के यहाँ नौ रत्न थे, तो वो थे दोस्तों फतेहपति शाह के राज दरबार में थे नौ रत्न। कौन कौन से थे? सुरेशानंद बड़थ्वाल, खेतराम धसमाना तीसरे थे, रुद्रीदत्त किमोठी चौथे थे, हरिदत्त नौटियाल पांचवे थे दोस्तों वासवानंद बहुगुणा, छठा था शशिधर डंगवाल, सातवां था सहदेव चंदोला, आठवां था कीर्तिराम कैंथोला और नौवां था हरिदत्त थपलियाल। तो ये नौ रत्न किसके दरबार में थे? फतेहपति शाह के दरबार में। अब देखो कवि भी थे इनके दरबार में, राजकवि कौन कौन थे? रतन कवि हो गया, मातीराम, रामचंद्र, जटाशंकर। इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं जो एग्जाम में पूछी जाती है। तो रतन कवि ने फतेह प्रकाश की रचना की, जो कि जिसमें फतेह शाह का विवरण मिलता है। मातीराम ने वृंत कौमुदी और छंदसार पिंगल की रचना की, जबकि रामचंद्र ने फतेह शाह यशोवर्मन की रचना की और जटाशंकर ने, जो कि एक अन्य प्रमुख कवि थे फतेह पति शाह के शासनकाल में, फतेह शाह कर्ण ग्रंथ, इसकी रचना किसने की? वो की थी जटाशंकर ने। तो ये चार प्रमुख कवि हुए थे फतेह शाह के, फतेहपति शाह के शासनकाल में। साथ ही साथ एक प्रमुख घटना देखने को मिलती है फतेहपति शाह के राज दरबार में, कठेत गर्दी। अब ये कठेत गर्दी क्या होती है इसको जानते हैं। तो राजमाता कटोची के संरक्षण काल में हरक सिंह कटोच के पांच पुत्रों ने जनता पर अनेक अत्याचार किए। जनता के इस शोषण को कठेत गर्दी कहा जाता है। इसका मतलब समझ समझ गए आप कि देखो फतेहपति शाह को किसका संरक्षण प्राप्त था? राजमाता कटोची को, कटोची का। अब क्या हुआ था कि राजमाता कटोची का संरक्षण हरक सिंह कटोच को भी प्राप्त था। एक अन्य व्यक्ति थे उस समय राज दरबार में हरक सिंह कटोच। अब इसने इसका गलत फायदा उठाया। इसने इसका गलत फायदा इस प्रकार से उठाया कि इसके जो पांच पुत्र थे उन्होंने जनता पर अनेक शोषण किए और जनता पर किए गए इन अत्याचारों को, इन शोषणों को क्या कहा जाता है? कठेत गर्दी के नाम से जाना जाता है। यानी गुंडागर्दी की किसने? कठेत, जो ये कटोच था, तो इस लोग इसको क्या कहा जाता है? कठेत गर्दी के नाम से जाना जाता है। तो कठेत गर्दी किसके शासनकाल में हुई थी? फतेहपति शाह के शासनकाल में। अब देखते हैं फतेहपति शाह ने कौन कौन से प्रमुख युद्ध लड़े। एक और चीज दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज कि फतेहपति शाह ने सिख गुरु राम राय को, सिख गुरु राम राय को इन्होंने गुरुद्वारा बनाने के लिए देहरादून में तीन गांव दान किए थे। कौन कौन से गांव? खुड़बुड़ा हो गया, राजपुर और चामसारी गांव। ये तीन गांव फतेहपति शाह ने सिख गुरु राम राय को दान किए थे। ये एग्जाम में पूछा जाता है, तीन गांव दान किए थे, इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको यहाँ पे ये बता दिया गया है। तो किसने किए तीन गांव दान? फतेहपति शाह ने। अब जानते हैं जो प्रमुख युद्ध लड़े हैं फतेहपति शाह ने। पहला युद्ध था सिरमौर का युद्ध, सोलह सौ पिचासी में ये सिरमौर का युद्ध लड़ा गया था। ये युद्ध लड़ा गया सिरमौर शासक मेदिनी प्रकाश और फतेह, फतेह शाह के बीच में, ठीक है। तो इसमें जो ये सिरमौर शासक था मेदिनी प्रकाश, इसकी पराजय हो जाती है। उसके बाद होता है दोस्तों भंगाणी का युद्ध, ये भी एग्जाम में पूछा गया है भंगाणी का युद्ध। ये युद्ध हुआ था सिक्सटीन एटी नाइन में, भंगाणी का युद्ध। ये किस किस के बीच में हुआ था? तो फतेहपति शाह और सिख गुरु गुरु गोविंद सिंह के बीच। अब इनके बीच ये युद्ध हुआ क्यों था? क्योंकि जबकि फतेहपति शाह ने तो सिख गुरु राम राय को तीन गांव दान दिए थे, लेकिन गुरु गोविंद सिंह के साथ ये भी सिख गुरु थे, इनके साथ युद्ध क्यों लड़ना पड़ा था? एक्चुअली हुआ क्या था कि जो मेदिनी प्रकाश था इसने कुछ गांव दान किए थे, कुछ भूमि दान किए थे दुर्ग बनाने के लिए गुरु गोविंद सिंह को, और वो भूमि जो थी तो वो गढ़वाल सीमा के अंतर्गत आती थी। अब इसलिए फतेहपति शाह यहाँ पे नाराज हो जाता है, और जब फतेहपति शाह इसको हरा देता है तो फिर गुरु गोविंद सिंह फतेहपति शाह के साथ क्या करता है, इन दोनों का आपस में भी आक्रमण, झगड़ा यहाँ पे शुरू हो जाता है, युद्ध हो जाता है। लेकिन इतिहासकार ये मानते हैं कि इनके बीच बाद में संधि हो गई थी। तो भंगाणी का युद्ध सिक्सटीन एटी नाइन में ये किस किस के बीच में लड़ा गया था? फतेहपति शाह और सिख गुरु गुरु गोविंद सिंह के बीच में सिक्सटीन एटी नाइन में। उसके बाद कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्य हैं फतेहपति शाह के बारे में। ये साहित्य और कला प्रेमी थे, और साहित्य और कला प्रेमी होंगे भी क्यों नहीं, क्योंकि इनके दरबार में इतने सारे क्या थे, राजकवि हुआ करते थे, रतन कवि हो गया, मातीराम, रामचंद्र, जटाशंकर। साथ ही साथ इतिहासकार ये मानते हैं कि अजयपाल और मान शाह के बाद गढ़वाल का तीसरा सबसे महान राजा हुआ है फतेहपति शाह, और इसीलिए गढ़वाल का स्वर्ण काल इसके शासनकाल को ही कहा जाता है। फतेहपति शाह के शासनकाल को गढ़वाल का स्वर्ण काल भी कहा जाता है। तो ये सारे फैक्ट दोस्तों फतेहपति शाह के बारे में आपको नोट करने हैं। उसके बाद आता है उपेंद्र शाह। उपेंद्र शाह का जो शासन, इसका बहुत कम समय, लगभग छः सात महीने तक इसका शासनकाल रहा है। उपेंद्र शाह का सत्रह सौ सोलह में ये राजगद्दी पर बैठ जाता है। फतेहपति शाह का ये ज्येष्ठ पुत्र था और Panwar वंश का ये पचासवां राजा था। ये अल्पकाल के लिए यहाँ पे राजा हुआ, उसके बाद इसकी मृत्यु हो जाती है बाईस वर्ष की उम्र में, बग्वाल के दिन यानी दीपावली के दिन। तो बग्वाल के दिन किस शासक की मृत्यु हुई? उपेंद्र शाह की। उसके बाद एक अन्य शासक हुए उपेंद्र शाह के बाद दिलीप शाह।
दिलीप शाह ये वैसे माना जाए तो गढ़वाल में ऐसा शासक जिसने सबसे कम समय तक शासन किया, लगभग दो या तीन मंथ, दो या तीन माह तक इसने शासन किया था दिलीप शाह ने। ये उपेंद्र शाह का अनुज था। जब उपेंद्र शाह की मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद उसका अनुज दिलीप शाह राजगद्दी पर बैठता है, राज सिंहासन पर बैठता है, लेकिन मात्र एक या दो माह में इसकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। तो दिलीप शाह Panwar वंश का ऐसा शासक था जो सबसे कम समय तक राज सिंहासन पर बैठा। उसके बाद नेक्स्ट जो राजा है वो है प्रदीप शाह। प्रदीप शाह का जो शासनकाल माना जाता है 1717 से लेकर 1773 तक। और प्रदीप शाह ये दिलीप शाह का पुत्र था। अब दिलीप शाह की तो यहाँ पे मृत्यु हो चुकी है, उपेंद्र शाह के बाद दिलीप शाह शासक बना और लगभग एक दो माह में ही जैसे वो राजा बनता है, एक दो माह के बाद उसकी भी मृत्यु हो जाती है दिलीप शाह की। तो दिलीप शाह का ये पुत्र था प्रदीप शाह, मात्र पाँच वर्ष की उम्र में ये Panwar वंश का बयालीसवां शासक बनता है, बयालीसवां राजा। अब पाँच वर्ष की उम्र में कोई बच्चा तो राजगद्दी संभाल नहीं पाता है, तो इसलिए इसकी संरक्षिका के रूप में किसने कार्यभार संभाला? राजमाता जिया कनक देवी। तो राजमाता जिया कनक देवी ये किसकी संरक्षिका थी दोस्तों? प्रदीप शाह की संरक्षिका थी राजमाता जिया कनक देवी। प्रदीप शाह ने भी सिख गुरुद्वारा निर्माण के लिए चार गांव दान किए। कौन कौन से गांव? धामूवाला, पंडितवाड़ी, मियांवाला और भूपतवाला। ये चार गांव किसने दान किए सिख गुरुद्वारा निर्माण के लिए? प्रदीप शाह ने। प्रदीप प्रदीप शाह का सभा कवि था दोस्तों मेघाकर शर्मा, और इस मेघाकर शर्मा ने रामायण प्रदीप काव्य की रचना की है। रामायण प्रदीप काव्य, इस काव्य की रचना किसने की है? मेघाकर शर्मा ने। और ये किसका सभा कवि था? प्रदीप शाह। अब देखो प्रदीप शाह का समकालीन कौन सा चंद शासक था? कल्याण चंद। चंद वंश के बारे में जब मैंने आपको कल्याण चंद के बारे में बताया था, उस समय मैंने आपको डिटेल में बता रखा है कि प्रदीप शाह और कल्याण चंद के किस प्रकार के संबंध थे, इनके मित्रतावत संबंध थे। और इनके समय कल्याण चंद के समय क्या होता है कि कुमाऊं पर रोहिला आक्रमण होता है 1743 के आसपास, 1743। तो कुमाऊं पर जब रोहिला आक्रमण होता है तो ये कुमाऊं पर प्रथम रोहिला आक्रमण था। इसमें जो कुमाऊं का चंद शासक था कल्याण चंद, ये घबराकर किसके शरण में चले जाता है? प्रदीप शाह की शरण में चले जाता है। अब प्रदीप शाह इसको अपना संरक्षण देता है, लेकिन फिर क्या करता है कि जो रोहिला थे इन्होंने गढ़वाल पर भी आक्रमण किया और उस युद्ध को जाना जाता है दूनागिरी युद्ध। दूनागिरी युद्ध ये किस किस के बीच हुआ था? तो गढ़वाल और कुमाऊं सेना संयुक्त रूप से लड़ी थी और उधर से रोहिलाओं ने इन पर आक्रमण किया था। लेकिन इस आक्रमण में गढ़वाल और कुमाऊं की संयुक्त सेना इस युद्ध में हार जाती है। अब इनको रोहिलाओं के साथ संधि करनी पड़ती है। तो रोहिला अपने युद्ध क्षति में, रोहिला ये कहते हैं कि हमारे जो युद्ध में क्षति हुई है उसके लिए हमें तीन लाख रुपए चाहिए।
तो तीन लाख रुपए जब वो मांगते हैं कल्याण चंद से, तो प्रदीप शाह कल्याण चंद को तीन लाख रुपए उधार देता है और उस हिसाब से फिर इनके बीच आपस में क्या हो जाती है, संधि हो जाती है रोहिलाओं और गढ़वाल और कुमाऊं के शासकों के बीच। तो रोहिला आक्रमण, गढ़वाल पर जो प्रथम रोहिला आक्रमण हुआ था वो किसके शासनकाल में हुआ था? प्रदीप शाह के शासनकाल में। अब जो नेक्स्ट शासक आता है वो आता है ललित शाह। ललित शाह जो शासक बनता है सत्रह सौ बहत्तर से लेकर सत्रह सौ अस्सी तक इसका शासनकाल माना जाता है। ये Panwar वंश का तिरपनवां राजा था और ये किसका पुत्र था? तो प्रदीप शाह का ये पुत्र था। तिरपनवें राजा के रूप में ये राज सिंहासन पर बैठता है। ललित शाह जैसे ही शासक बनता है तो उसके कुछ सालों बाद 1778 और 79 के पास ही क्या करता है, सिरमौर पर आक्रमण कर देता है। लेकिन सिरमौर आक्रमण ये आक्रमण ये पराजय हो जाता है। उसके बाद इसका कुमाऊं अभियान चलता है। एक्चुअली क्या होता है कि मैंने आपको चंद वंश में काफ़ी डिटेल्स में बता रखा है, इसके आसपास चंद शासनकाल में क्या हो रहा था, गृह कलेश बढ़ गया था। इस समय जो ललित शाह का या ललित कुमार शाह का जो समकालीन चंद शासक था वो था राजा दीपचंद। दीपचंद और दीपचंद का दीवान था हर्षदेव जोशी, कहीं इसको हर्षदेव जोशी बताया गया है, हर्षदेव जोशी इसका दीवान था। अब एक व्यक्ति होता है राज दरबार में मोहन सिंह, मोहन सिंह रौतेला। मोहन सिंह रौतेला क्या करता है कि दीपचंद को और हर्षदेव जोशी को बंदी बना देता है, क्योंकि गृह क्लेश तो चल ही रहा था चंद शास, चंद शासकों के यहाँ। तो मोहन सिंह क्या कर देता है, दीपचंद और हर्षदेव जोशी को बंदी बना देता है और मोहन चंद के रूप में खुद वहां पे शासक बन जाता है। अब हर्षदेव जोशी ये काफी दिमाग वाला आदमी था, ठीक है। हर्षदेव जोशी किसको पत्र लिखता है, ललित शाह को पत्र लिखता है और उसको कुमाऊं पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित करता है। तो ललित शाह को हर्षदेव जोशी ने कुमाऊं पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित किया और फिर ललित शाह जब आक्रमण करता है वहां पर तो बगवाली और पोखर नामक युद्ध होता है सत्रह सौ सतहत्तर में। सत्रह सौ सतहत्तर में कौन सा युद्ध होता है दोस्तों? बगवाली पोखर युद्ध। तो ये बगवाली पोखर युद्ध कुमाऊं और गढ़वाल सेनाओं के बीच लड़ा गया। कुमाऊं सेना का नेतृत्व तो इस समय कौन कर रहा था? मोहन सिंह रौतेला, जो कि मोहन चंद के नाम से शासक बना था। उसने दीपचंद को और हर्षदेव जोशी को बंदी बनाया हुआ था। तो मोहन चंद के रूप में ये क्या करता है, सेना का नेतृत्व करता है। वहां का ही शासक था उस समय चंद वंश का शासक, और गढ़वाल की तरफ से सेना का नेतृत्व कौन कर रहा था? ललित शाह करता कर रहा था। तो इस युद्ध में ललित शाह की जीत होती है और जब ललित शाह इस युद्ध में जीत जाता है तो वो क्या करता है, अपने पुत्र प्रद्युम्न शाह, प्रद्युम्न शाह को कुमाऊं का शासक बना देता है। क्योंकि कुमाऊं किसने विजित कर लिया है? ललित शाह ने विजित कर लिया है। तो एग्जाम में बन सकता है कि कुमाऊं किसने विजित किया, तो ललित शाह ने किया। और ललित शाह ने कुमाऊं में अपने पुत्र प्रद्युम्न शाह को वहां पे प्रद्युम्न चंद के नाम से वहां पे शासक बना दिया। और प्रद्युम्न चंद का सेना वो दीवान कौन सा था, जो राज दरबार कुल मिला के राज कार्य जो संभालता था वो था हर्षदेव जोशी। हर्षदेव जोशी उसका विश्वसनीय पात्र बन गया था, क्योंकि हर्षदेव जोशी ने ही किसको बुलाया था युद्ध करने के लिए, ललित शाह को बुलाया था। अब ललित शाह की मृत्यु कैसी होती है, तो जब ये कुमाऊं अभियान से लौट रहा था तो दुलड़ी नामक स्थान पर इसने शिविर लगाया था और वहां पे मलेरिया के कारण इसकी मृत्यु हो जाती है। तो मलेरिया के कारण किस शासक की मृत्यु हुई, ललित शाह की। ललित शाह के चार पुत्र थे, कौन कौन थे, जयकीर्त शाह, प्रद्युम्न शाह, पराक्रम शाह और प्रीतम शाह। अब यहाँ पे क्या होता है कि इसकी मृत्यु के बाद गढ़वाल में भी गृह कलेश बढ़ने लग जाता है। गढ़वाल में गृह कलेश क्यों बढ़ता है, क्योंकि प्रद्युम्न शाह को तो ये पहले ही शासक नियुक्त कर चुका है, कहाँ का, कुमाऊं का। अब यहाँ पे गढ़वाल में इसका पुत्र जयकीर्त शाह क्या बन जाता है, गढ़वाल का राजा बन जाता है। अब प्रद्युम्न शाह वहाँ पे सोचता है कि मेरे को तो कुमाऊं दे दिया, लेकिन गढ़वाल का शासक तो मुझे बनना चाहिए था, इसलिए प्रद्युम्न शाह और जयकीर्त शाह के बीच में फिर से संघर्ष बढ़ने लगता है। और यहीं से कारण शुरू होता है कि गढ़वाल का जो परमार वंश था या जो Panwar vansh था वो बाद में कमज़ोर क्यों पड़ गया था, क्योंकि जब भी गृह कलेश बढ़ता है तो कहीं ना कहीं राज्य कमज़ोर हो जाते हैं दोस्तों। तो अब जानते हैं हम जयकीर्त शाह के बारे में। तो आप जैसे यहाँ तक आप समझ गए होंगे, ललित शाह की मृत्यु हो गई है, इसका एक पुत्र प्रद्युम्न शाह प्रद्युम्न चंद के रूप में वहाँ पे शासन कर रहा है कुमाऊं में, और इसका एक पुत्र अब यहाँ पे जयकीर्त शाह गढ़वाल का शासक बन जाएगा। तो जयकीर्त शाह चौवनवें राजा के रूप में इसने गद्दी संभाली और इसका जो शासन काल माना जाता है 1780 से लेकर 1786 तक। जो ये जयकीर्त शाह था ये ललित शाह का ज्येष्ठ पुत्र था, तो उस हिसाब से गढ़वाल का राजा तो इसी को बनना चाहिए था, लेकिन प्रद्युम्न शाह क्या करता है, इसके विरुद्ध आक्रमण कर देता है। तो 1780 में प्रद्युम्न शाह और जयकीर्त शाह के बीच में पहला आक्रमण होता है। ये आक्रमण कहाँ होता है, अ, पहले तो प्रद्युम्न शाह क्या करता है, देवलगढ़ को लूट देता है और उसके बाद वो श्रीनगर पर आक्रमण करता है। लेकिन इस युद्ध में ज़्यादा कोई ऐसा क्या नहीं निकलता है, इसका निष्कर्ष नहीं निकलता है। प्रद्युम्न शाह फिर लौट जाता है कहाँ, कुमाऊं में। उसके बाद जो युद्ध होता है दोस्तों, कपरौली का युद्ध 1785 में। इस युद्ध में ये भयंकर युद्ध होता है। इस युद्ध में एक और थी गढ़वाल सेना। गढ़वाल सेना का राजा कौन था, जयकीर्त शाह, इसका नेतृत्व कर रहा था। और साथ ही साथ गढ़वाल सेना का जो साथ दिया वो दिया सिरमौर शासक जगत प्रसाद, जगत प्रकाश ने। दूसरी तरफ कौन था, वो था दोस्तों प्रद्युम्न शाह, प्रद्युम्न चंद के नाम से। वो ये किस सेना का नेतृत्व कर रहा था, कुमाऊं सेना का नेतृत्व कर रहा था। और प्रद्युम्न शाह का जो भाई था पराक्रम शाह, क्योंकि ललित शाह के कितने पुत्र थे, चार पुत्र थे, तो पराक्रम शाह ने भी प्रद्युम्न शाह का ही साथ दिया दोस्तों यहाँ पे। और इस युद्ध में लेकिन क्या होता है, इस युद्ध में गढ़वाल सेना जीत जाती है। और जब गढ़वाल सेना जीत जाती है, गढ़वाल सेना विजयी रहती है, तो फिर प्रद्युम्न शाह को लौटना पड़ता है फिर से कुमाऊं में। और ये युद्ध भी श्रीनगर के समीप ही लड़ा गया था।
उसके बाद प्रद्युम्न जो चंद था या प्रद्युम्न शाह हम उसको कह सकते हैं, एक्चुअली में प्रद्युम्न शाह ही था, लेकिन उस समय वो प्रद्युम्न चंद में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वो कुमाऊं में प्रद्युम्न चंद के नाम से ही वो शासन चलाता था। तो अब देखो जो प्रद्युम्न शाह था ये हार कहाँ मानने वाला था, इसने फिर क्या किया, हर्षदेव जोशी के साथ मिलकर दोबारा सत्रह सौ पिचासी में ही आक्रमण किया। अब इस समय इन्होंने जोशियाणी कांड इसको कहा जाता है, क्योंकि जोशी जो हर्षदेव जोशी था इसने इस बार इतनी भयंकर लूट मचाई थी, पहले देवलगढ़ में, उसके बाद श्रीनगर गढ़वाल में इसने भयंकर लूट मचाई थी। तो गढ़वाल के कई हिस्सों में इतनी भयंकर लूट मचाई थी हर्षदेव जोशी ने, इसलिए इसको जोशियाणी कांड के नाम से जाना जाता है। तो गढ़वाल में जोशियाणी कांड कब घटा था? सत्रह सौ पिचासी में। हर्षदेव जोशी ने गढ़वाल पर आक्रमण किया और गढ़वाल के कई हिस्सों में लूटपाट और अत्याचार किए, जिसे जोशियाणी कांड के नाम से जाना जाता है। तो अभी भी देखो प्रद्युम्न शाह क्या कर रहा है, कई कोशिश कर रहा है कि मुझे गढ़वाल का क्या चाहिए, गढ़वाल का राज्य भी चाहिए, लेकिन अभी भी वो सफल नहीं हो पाया। उसके बाद दून पर द्वितीय क्या होता है, रोहिला आक्रमण। दून पर जो प्रथम रोहिला आक्रमण हुआ था वो प्रदीप शाह के शासनकाल में हुआ था, इसके शासनकाल में। और इसके शासनकाल में इसलिए हुआ था क्योंकि उस समय जो चंदवंश का शासक था कौन था उस समय, कल्याण चंद। तो कल्याण चंद पे पहले रोहिलों का आक्रमण हुआ, कल्याण चंद फिर शरण में जाता है प्रदीप शाह की, इसलिए वो प्रदीप शाह के खिलाफ भी रोहिला आक्रमण करते हैं। तो लेकिन दून पर जो दूसरा रोहिला आक्रमण हुआ वो सत्रह सौ छियासी में किसके शासनकाल में हुआ, जयकीर्त शाह के शासनकाल में। और इस समय जो रोहिला सरदार था वो था दोस्तों गुलाम कादिर। तो रोहिलाओं ने भी सत्रह सौ छियासी के आसपास गढ़वाल पर इन्होंने क्या किया, अत्याचार किया और लूटपाट की। और सत्रह सौ छियासी में ही किसकी मृत्यु हो जाती है दोस्तों, जयकीर्त शाह की मृत्यु हो जाती है। तो जयकीर्त शाह की मृत्यु हो गई। अब यहाँ पे गढ़वाल का जो राज सिंहासन है वो क्या है, रिक्त पड़ गया है। अब गढ़वाल का शासक कौन बनता है, प्रद्युम्न शाह। प्रद्युम्न शाह कुमाऊं का क्या था, राजा था, लेकिन कुमाऊं से वो लौट आता है जब वो देखता है कि गढ़वाल की जो राजगद्दी है वो रिक्त पड़ गई है, तो वो गढ़वाल आ जाता है और गढ़वाल का शासक बन जाता है। लेकिन गढ़वाल में भी इसका विरोध कौन करता है, इसका जो भाई था पराक्रम शाह। जबकि एक्चुअली पहले पराक्रम शाह ने इसका काफ़ी साथ दिया था, लेकिन अब पराक्रम शाह भी खुद यहाँ पे शासक बनना चाहता था, तो इसलिए पराक्रम शाह ने इसका काफ़ी विरोध किया। अब देखो अब कुमाऊं में कौन राजगद्दी संभाल रहा संभाल रहा है, ये मैंने आपको चंद वंश में काफ़ी डिटेल्स में बताया वैसे। तो वहाँ पे हर्षदेव जोशी ने स्वयं के हाथों में राज का काज ले लिया था, राज्य के जो भी कार्यभार वो वो खुद संभाल रहा था। अब जो प्रद्युम्न शाह था ये बन जाता है गढ़वाल का शासक और सत्रह सौ छियासी से लेकर अठारह सौ चार तक इसने गढ़वाल का ये राजा रहा। और इसके शासनकाल की जो सबसे बड़ी घटना है दोस्तों वो है गोरखाओं का आक्रमण। तो प्रद्युम्न शाह कुमाऊं का राज छोड़कर सत्रह सौ छियासी में गढ़वाल का शासक बना और प्रद्युम्न शाह गढ़वाल और कुमाऊं में शासन करने वाला ये पहला शासक था जिसने देखो इसने कुमाऊं में भी शासन किया और गढ़वाल में भी शासन किया। इसके शासनकाल में होता है गढ़वाल का प्रथम गोरखा आक्रमण। अब गढ़वाल का प्रथम गोरखा आक्रमण यानी गोरखाओं ने गढ़वाल पर प्रथम आक्रमण कब किया था दोस्तों, सत्रह सौ इक्यानवे में कर दिया था।
जब इन्होंने कुमाऊं को जीता था गोरखाओं ने, तो उसी समय उन्होंने यह सोचा था कि चलो हम यहाँ पे गढ़वालियों को भी, गढ़वाल के राजा को भी परास्त कर देते हैं। तो सत्रह सौ इक्यानवे में प्रथम गोरखा आक्रमण होता है गढ़वाल में। इस युद्ध में हार जाता है कौन? प्रद्युम्न शाह। ये लंगूरगढ़ में होता है युद्ध, लंगूरगढ़, इसलिए इसको लंगूरगढ़ युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। तो लंगूरगढ़ युद्ध कब लड़ा गया था? सत्रह सौ इक्यानवे में। एक वर्ष तक लंगूरगढ़ किले पर गोरखाओं ने घेरा डाल के रखा था, लेकिन उसके बाद महाराजा प्रद्युम्न शाह के बीच गोरखाओं ने संधि कर ली और तीन हजार रुपये वार्षिक कर देकर संधि की। किसने? प्रद्युम्न शाह ने। प्रद्युम्न शाह को इनको क्या देना था? तीन हजार रुपये वार्षिक कर देना था गोरखाओं को। और इस संधि की जो पुष्टि नेपाल सरकार ने की थी वो कब की थी? नाइनटीन नाइन्टी टू में। तो गढ़वाल के साथ इनकी क्या हो गई है? संधि हो गई है गोरखाओं की। उसके बाद दोस्तों प्रद्युम्न शाह के शासनकाल में कुछ घटनाएं घटती हैं। प्राकृतिक त्रासदी से गुजरना पड़ता है गढ़वाल को, जिसलिए जिसके कारण क्या होता है, गढ़वाल का जो राजा है वो कमजोर हो जाता है, क्योंकि प्राकृतिक त्रासदी आती है इस समय। सबसे पहले सत्रह सौ पिचानवे में संवत अठारह सौ इक्यावन से अठारह सौ बावन के आसपास ये गढ़वाल में भयंकर अकाल पड़ा था और इसको दोस्तों इक्यावनी बावनी के नाम से भी जाना जाता है, इक्यावनी और बावनी इस नाम से क्यों जाना जाता है? इस गढ़वाल की भयंकर अकाल जब ये पड़ा था इक्यावनी बावनी नाम से इसको क्यों जाना जाता है? क्योंकि ये संवत अठारह सौ इक्यावन और अठारह सौ बावन के आसपास हुआ था, तो इसलिए इसको जाना जाता है इक्यावनी बावनी के नाम से। सत्रह सौ पिचानवे में ये गढ़वाल में भयंकर अकाल पड़ा था। उसके बाद एक सितंबर अठारह सौ तीन में गढ़वाल पर सबसे बड़ा विनाशकारी भूकंप आता है गढ़वाल में, जिसकी तीव्रता क्या थी दोस्तों? नाइन पॉइंट जीरो, यानी नौ दशमलव जीरो थी। किसकी? इस विनाशकारी भूकंप की तीव्रता। ये काफी तीव्रता का भूकंप था जिसके कारण गढ़वाल में बहुत सारे लोग मारे जाते हैं इस विनाशकारी भूकंप के कारण। और इसका फायदा उठाते हैं गोरखा। गोरखा फिर क्या करते हैं, गढ़वाल पर जो अंतिम आक्रमण करते हैं गो, गोरखा चौदह मई अठारह सौ चार को खुड़बड़ा नामक मैदान पर, जो कि देहरादून में स्थित है, यह युद्ध लड़ा जाता है। गढ़वाल सेना का नेतृत्व कौन करते हैं? प्रद्युम्न शाह करते हैं, जो कि अभी क्या है, गढ़वाल के राजा हैं प्रद्युम्न शाह। और यहाँ पे गोरखाओं के बीच युद्ध लड़ा जाता है। इस युद्ध में गोरखा विजित होते हैं, प्रद्युम्न शाह यहाँ पे वीरगति को प्राप्त हो जाता है। और इस युद्ध के बाद गढ़वाल पर भी किसका अधिकार हो जाता है? गोरखाओं का अधिकार हो जाता है। यहाँ पे एक और बात ध्यान रखने वाली बात है देखो कारण क्या था, कारण एक तो सबसे बड़ा कारण यह था कि गढ़वाल में प्राकृतिक त्रासदी आई थी, उस समय बहुत सारी आपदाएं आई थी। और यहाँ तक कि आपको बता दें प्रद्युम्न शाह के पास मतलब राजकोष बिल्कुल इसका रिक्त हो गया था और युद्ध लड़ने के लिए इसको अपना राज सिंहासन सहारनपुर में बेचना पड़ा था। तो ऐसा शासक जिसको युद्ध लड़ने के लिए अपना सिंहासन तक बेचना पड़ा था दोस्तों, वो था प्रद्युम्न शाह। तो इतनी बुरी स्थिति उस समय गढ़वाल की और इसी का फायदा उठाया गोरखाओं ने। तो सबसे मेन कारण क्या था, एक तो प्राकृतिक त्रासदी थी और दूसरा कारण था गृह कलेश। ललित शाह के ही शासनकाल में यहाँ पे क्या होने लग गया था, गृह कलेश बढ़ने लग गया था। तो ये प्रमुख क्या थे कारण थे। और साथ ही साथ उच्च जो पदाधिकारी थे गढ़वाल में उनके आपसी मतभेद होने लग गए थे और इसलिए सबसे बड़ा ये कारण था। ये तीन प्रमुख कारण मैंने आपको बता दिए हैं, इसलिए यहाँ पे गोरखाओं ने आसानी से प्रद्युम्न शाह को पराजित कर दिया था। तो प्रद्युम्न शाह इस युद्ध में क्या हो जाता है, वीरगति को प्राप्त हो जाता है। और उसके बाद 1804 में गोरखा यहाँ पे क्या करते हैं, अधिकार कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ तक यानी श्रीनगर तक, देखो अभी तक श्रीनगर राजधानी थी इन सभी राजाओं की। अजयपाल से लेकर हमने शुरुआत की थी, श्रीनगर जो राजधानी बनाने वाला पहला शासक था वो था अजयपाल, और अंतिम शासक जिसकी राजधानी श्रीनगर गढ़वाल थी वो था दोस्तों प्रद्युम्न शाह। ये भी आपको नोट करना है। और इसके बाद जो हम नेक्स्ट क्लास में जानेंगे वो हम टिहरी रियासत के बारे में अलग से पढ़ेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको यहाँ तक क्लियरली समझ में आ गया होगा। फिर भी यदि आपका कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और इसका डिटेल्स नोट्स आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आपको हमारी ई बुक मिल जाएगी, उसमें इसके डिटेल्स नोट्स मिल जाएंगे विद एमसीक्यू। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी, और वीडियो अच्छी लगी और ये सीरीज पसंद आ रही है तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।